हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with sas में। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है उन सभी स्टूडेंट के लिए जो cits दो हज़ार बाईस तेईस का फाइनल एग्जाम इस बार देंगे। तो दोस्तों आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर जो है एग्ज़ाम में बैठने के लिए अटेंडेंस परसेंट कितना होना चाहिए, क्या मतलब पात्रता है कि मतलब एग्ज़ाम हम दे पाएंगे। तो दोस्तों अटेंडेंस परसेंटेज से लेकर के और भी सारी चीज़ों पर जो है D G T ने एक ऑफिशियली जो है लेटर निकाला है, जिसको मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कितनी अभी तक अटेंडेंस परसेंटेज मांगी गई हैं और क्या क्या एलिजिबिलिटी आप लोगों की चाहिए जो कि आप cits जो है दो हज़ार तेईस का जो है फाइनल एग्जाम दे पाएँ। तो चलिए दोस्तों हम आप लोग को दिखाते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये यहाँ पर सिंपली देखिए आपका ये लेटर है दोस्तों। यहाँ पर क्या कह रहा है, सभी हितधारकों अनुरोध है कि ए I T T परीक्षा के संबंध में नवीनतम जानकारी के लिए, ये जो ये तो सब डेली चेक करने के लिए है। Duty cits जो है पूरक परीक्षा दो हज़ार तेईस के संबंध जो है ट्रेडों के लिए जो है ये सब तो मतलब वैसे उन्होंने दिया है आप कि आप लोग यहाँ पर जा कर के सारी चीज़ों को जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं। यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर सिंपली लिखा गया है योग्यता, उम्मीदवार की योग्यता, परीक्षा के जो दिशा निर्देश हैं कि योग्य उम्मीदवारों में शामिल है कि शैक्षिक वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए cits वार्षिक प्रणाली नियम उम्मीदवार पात्रता मानदंड को पूरा <clears throat> कर रहे नीचे दिए गए पैरामीटर पात्र परीक्षा में उपस्थित होने के लिए। तो परीक्षा में उपस्थित होने के लिए क्या चाहिए, पैरामीटर यहाँ पर दिया गया है। हॉल टिकट के लिए जो होगा, यहाँ पर सबसे पहला बायोमेट्रिक अटेंडेंस देखिए तो ग्रेटर देन अस्सी परसेंट, क्या कह रहा है, अस्सी परसेंट या फिर ग्रेटर देन अस्सी परसेंट होनी चाहिए। जो फॉर्मेटिव असेसमेंट है, फॉर्मेटिव असेसमेंट का मतलब जो आपका कॉलेज से जो है आप लोग का जो आपको क्या कहते हैं सेशनल दिया जाएगा वो जो है साठ परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए या साठ परसेंट के बराबर होना चाहिए। तीसरा है आपका सी बी टी परीक्षा शुल्क, जो सी बी टी एग्जाम शुल्क है वो आपका जमा होना चाहिए। तो ये तीनों चीज़ें अगर आपके पास रहेंगी तभी आप दो हज़ार बाईस तेईस का जो है फाइनल एग्जाम दे पाएंगे cits का, जो कि आपका इकतीस जो है इकतीस जुलाई से है। कब से? इकतीस जुलाई से है। इकतीस जुलाई से आठ अगस्त तक आपका एग्जाम है। तो दोस्तों ये रहे तीनों पात्रता। अभी तक तो जो है दोस्तों D G T ने अस्सी परसेंट जो है अटेंडेंस मांगी है, आपकी जो है असेसमेंट जो सेशनल नंबर है वो आपका साठ परसेंट है, उससे अधिक होना चाहिए, और सी बी टी शुल्क भी आपका जमा होना चाहिए। आगे दोस्तों यहाँ पर बहुत जानकारी दी गई, बाकी आपका ये यहीं पर पेज खत्म होता है। तो ये छोटी जानकारी थी दोस्तों। तो आप लोग जिनका भी अटेंडेंस परसेंट है अस्सी, उनको कोई घबराने की बात नहीं है। अभी भी कॉलेज जो है आप लोग का एक महीने से ज़्यादा चलने वाला है। जिन लोग का सतहत्तर अठहत्तर है भी उनका भी कंप्लीट हो जाएगा, पचहत्तर प्लस है, क्या पता अभी D G T हर बार जो है अटेंडेंस डाउन करता है दो तीन परसेंट डाउन, हमें भी इस बार भी उम्मीद है कि डाउन होगी, लेकिन इस बार इसलिए उम्मीद नहीं लग रही ज़्यादा क्योंकि दोस्तों पिछले बार कोविड होता था तो इस बार जो है पूरा सेशन एकदम क्लीन था, तो इसीलिए। लेकिन आप लोग परेशान ना होइए, जिन लोग का कम है आप लोग डेली रेगुलर कॉलेज जाइए और D G T ज़रूर कुछ ना कुछ करेगा ऐसे कैंडिडेट के लिए। तो यही तीनों आपकी जो है पात्रताएँ थी दोस्तों, और आप लोग को एग्जाम डेट पता ही चल गया है। और आप लोग अगर cits entrance exam देने जा रहे हैं तो ज़रूर अपना जो है इन सारी चीज़ों को ध्यान दीजिए। अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे दोस्तों। तो मिलेंगे ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।